Very good evening, कैसे हैं आप सब? So welcome to special lecture by tripBohemia। इस लेक्चर में हम क्या डिस्कस कर रहे हैं, हम क्वेश्चन डिस्कस करेंगे जो कि बिल्कुल आपके सामने लिखा है। हम HTET 2021 का पीजीटी का पेपर लगातार सॉल्व कर रहे हैं, mathematics वाला सेक्शन। तो उस सेक्शन को ही हम टारगेट कर रहे हैं, वही हमारा मेजर पार्ट है। और पिछले कुछ दिन से हम उसके क्वेश्चन सॉल्व करें, आज भी उसका क्वेश्चन करते हैं। तो आज हम जो क्वेश्चन करने वाले हैं डिस्कस वो है क्वेश्चन नंबर 121 Set A के हिसाब से। अगर आपने पेपर का Set A देखा है तो उसके हिसाब से क्वेश्चन नंबर 121 होगा। ये बाइनोमियल एक्सपेंशन का क्वेश्चन है और बाइनोमियल के हर साल पेपर में कम से कम नहीं तो 4 से 5 क्वेश्चन आते हैं। तो अगर आप ये क्वेश्चन को सीखेंगे तो बिल्कुल आपको अगली बार, यानी कि इस बार जो नवंबर में, नवंबर 12 के आसपास जो पेपर होगा इस साल वाला, तो उसमें भी आपको बिल्कुल हेल्प मिलेगी, यानी कि बिल्कुल अगले महीने। तो इस सीरीज़ का आप मैक्सिमम बेनिफिट उठाएं, बहुत ज़्यादा रेगुलर इसमें रहें और अच्छे से इसमें सीखें। जितना प्रीवियस क्वेश्चंस को मास्टर कर लेंगे उतने ज़्यादा चांसेस आपके बढ़ जाने वाले हैं इस बार एग्ज़ाम को क्लियर करने के, क्योंकि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से रिलेटेड क्वेश्चन आते हैं। प्रीवियस ईयर से हमें आइडिया लगता है कि एग्जामिनर कैसे क्वेश्चंस पूछना चाहता है। ठीक है, फिर करें स्टार्ट इस क्वेश्चन का डिस्कशन। चलो चलते हैं। तो HTET का कौन सा थर्ड लेवल का पेपर है जो हम ये डिस्कस करें। तीन लेवल्स होते हैं, PRT, TGT, PGT। तो ये PGT का पेपर है जो हम डिस्कस कर रहे हैं 2021 का, यानी कि बिल्कुल पिछले साल का, और उसका ये क्वेश्चन नंबर 121 है। करें सॉल्व। तो ये बाइनोमियल एक्सपेंशन का क्वेश्चन है। वैसे इस क्वेश्चन को सॉल्व करने में बिल्कुल ज़्यादा टाइम नहीं लगने वाला है, ठीक है। पर इस पर चलने से पहले आपको कुछ हम बताना चाहेंगे अबाउट बाइनोमियल एक्सपेंशन, कुछ बेसिक जो आपको पता होनी चाहिए। तो अभी हम क्वेश्चन सॉल्व नहीं कर रहे हैं, जल्दी से इसके बारे में कुछ बेसिक जान लेते हैं। तो बाइनोमियल एक्सपेंशन आप सबको पता है क्या होता है, बताइए ज़रा। तो इस टाइप के एक्सपेंशन को बाइनोमियल एक्सपेंशन कहते हैं। किस टाइप के एक्सपेंशन को? अगर मैं आपको कहूँ कि आपके पास दो टर्म्स हैं ए और बी, और मैं आपको कहूँ ए प्लस बी रेस पर एन क्या आएगा बताओ। तो ए प्लस बी का स्क्वायर तो सबको निकालना आता है, वो तो सबको याद होगा, A square plus two A B plus B square, ये सबको याद रहता है। पर अगर 2 से बड़ी कोई पावर करनी पड़ जाए तो वहाँ पे भी हम बाइनोमियल की हेल्प लेते हैं। इनफैक्ट जो हमने ए प्लस बी का स्क्वायर निकाला वो भी बाइनोमियल एक्सपेंशन ही होती है। कैसे निकालते हैं इसका जनरल टर्म अगर हम लिखें, पहले इसको पूरा लिखते हैं फिर जनरल टर्म लिख देंगे। तो जनरली कैसे प्रोसीड करता है, एन सी ज़ीरो ए और बी, ठीक है, बी की पावर ज़ीरो और ए की power N minus zero plus N C one A की power N minus one B की पावर वन, ठीक है, ये सी है, इसको सी जैसे ही बना देते हैं, प्लस एन सी टू ए की power N minus two B की पावर टू, एंड ऐसे चलता जाएगा कहाँ तक, लास्ट में आ जाएगा N C N minus one A की पावर बी की पावर रह जाएगी एन माइनस वन और ए की पावर रह गई वन, और लास्ट टर्म होगा N C N ए की पावर ज़ीरो और बी की पावर एन। अब पावर ज़ीरो लिखने की फ़ायदा तो है नहीं, क्योंकि किसी भी नंबर का पावर ज़ीरो एक्चुअली में होता क्या है, वन ही होता है। पर क्योंकि हम एक्सपेंशन आपको बताएँ तो सब कुछ लिख दिया है। इसको जनरली आप इस तरीके से भी लिख सकते हो, R going from zero to N, N C R. इसका मतलब क्या होता है, समेशन, यानी कि जो बीच में सम लगा लगा के हमने सारे टर्म्स का सम करा है ना, इसको हम एक ही बार में लिख सकते हैं। कैसे लिख सकते हैं, इस तरीके से कि सम कर दो, आर की वैल्यू चेंज करते जाओ ज़ीरो से लेके एन तक, एन सी आर। अब ए की वैल्यू क्या हम रखते जा रहे हैं हर बारी, एन माइनस आर, और बी की वैल्यू हम रखते जा रहे हैं आर, और इसी को हम कहते हैं जनरल टर्म। तो ये बाइनोमियल एक्सपेंशन का ये जनरल टर्म होता है। यहाँ तक सारी बातें क्लियर हैं, ये सबको आती होगी। इसे बाइनोमियल थ्योरम भी कहते हैं और इस पूरे एक्सपेंशन को बाइनोमियल एक्सपेंशन कहते हैं। यहाँ पे ए और बी कोई भी रियल नंबर्स हो सकते हैं, सबके लिए ये थ्योरम वैलिड है। कोई दिक्कत यहाँ तक? सही है सब, बढ़िया। और एन हमारा नेचुरल नंबर है। तो इस तरीके से थ्योरम प्रोसीड करती है। अब हम क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन क्या पूछ रहे हैं? क्वेश्चन कह रहा है कि अगर आपके पास ये बाइनोमियल एक्सपेंशन गिवन है, देखो यहाँ पे एक टर्म ये रहा ए टर्म और ये टर्म है हमारा बी टर्म, और यहाँ पे एन की वैल्यू क्या गिवन है, एटीन गिवन है। तो उन्होंने एक बाइनोमियल एक्सपेंशन दी हुई है A plus B raise power eighteen. ठीक है, पूछ क्या रहे हैं, पूछ रहे हैं वो वाला टर्म बता दो जो इंडिपेंडेंट ऑफ एक्स है। ये क्वेश्चन बहुत आसान है, पेपर में टाइम सेव करने के लिए इसे बहुत जल्दी हम कर सकते हैं। ठीक है, जल्दी से आपको बता रहे थे इसको कैसे करना है। अब आपको बताना है कि कौन सा टर्म इंडिपेंडेंट ऑफ एक्स होगा, यानी कि जिसमें एक्स वैल्यू ना नज़र में आए। अब आपको इसको पहले ओरली करने का अप्रोच बताते हैं, उसके बाद इन जनरली बता देंगे। अब देखो एक्स की वैल्यू किसमें नज़र नहीं आएगी, आपको यहाँ पे क्या दिख रही है, पावर वन बाई थ्री, यहाँ पे पावर दिख रही है वन बाई थ्री। तो वन बाई थ्री की पावर हम क्या करें कि उसमें से पावर जो है ये वन बाई थ्री की पावर हम क्या कर दें कि यहाँ पे पावर कैंसिल हो जाए, है ना, दोनों मल्टीप्लाई में होकर कैंसिल हो जाए। तो दोनों की इक्वल पावर्स अगर आप कर दोगे तो कैंसिल हो जाएंगी, तो वो क्या होगा, एक्स पावर वन बाई थ्री और यहाँ पे है वन अपॉइंट टू एक्स की पावर वन बाई थ्री। हम इसकी क्या पावर करें कि पावर्स आपस में कैंसिल भी हो जाए और ये एटीन उनका सम आ जाए। तो अगर मैं नाइन और नाइन पावर कर दूँ तो पावर्स आपस में कैंसिल हो जाएंगी और ये गायब हो जाएगा, हमारे पास बच जाएगा टू रेस पर नाइन और ये आ जाएगा eighteen C nine, first part answer है। तो ये तो ओरली एक सेकेंड का करने का तरीका है। अब आपको डिटेल्ड मेथड बताती हूँ इसका कैसे करना है। हमने जो करा है ओरली या एक्चुअली में हमने क्या करा है उसको डिटेल में बताती हूँ जिनको समझ नहीं आया। देखें कैसे, इस एक्सपेंशन को देखो तो यहाँ पे ए ये रहा, बी ये रहा, ये एक्सपेंशन क्या आ जाएगा, इसका जनरल टर्म लिखना सिखाया ना अभी, तो summation R going from zero to eighteen, eighteen C R और यहाँ पे एक्स रेस पर वन बाई थ्री, और ये हमारा टर्म बेसिकली था तो ए ना, तो ए रेस पर एन माइनस आर, यहाँ पे एटीन माइनस आर लिख देते हैं। एंड बी क्या है अपना, बी है one upon two raise into x raise पर वन बाई थ्री और इसकी पावर are. यहाँ तक ठीक है, जनरल टर्म में लिखना सिखाया था ना, यही होगा ना, यही होता है ना summation R going from zero to N, N C R A की पावर एन माइनस आर और बी की पावर are, उसी को हमने यहाँ पे लिखा है इस तरीके से, ठीक है। अब इसको थोड़ा सा सिंप्लीफाई कर लेते हैं और सिंप्लीफाई कर लेते हैं, क्या आएगा, ये आ जाएगा r going from zero to eighteen, eighteen C R. अगला टर्म क्या बन जाएगा, one by three into eighteen minus R multiply हो जाएगा एक्सपोनेंट्स, तो ये आ जाएगा x raise power eighteen minus r by three, और यहाँ पर क्या आ जाएगा one by two raise to the power r ऐसे, और ये आ जाएगा एक्स, ये पावर यहाँ पे नीचे है, ऊपर जाके नेगेटिव में हो जाएगी, तो ये हो जाएगा माइनस आर बाई थ्री, ठीक है। अब यहाँ पे एक्स और एक्स बेस सेम है तो पावर्स ऐड हो जाती हैं, तो ये क्या बन जाएगा summation r going from zero to eighteen, eighteen C R x raise पर eighteen minus r minus r upon three into one upon two raise पर आर। हमने ये क्यों करा, ये बोल रहे हैं हमें वो टर्म निकालना है जो इंडिपेंडेंट ऑफ एक्स हो, इस टाइप के सारे टर्म्स आएंगे। इंडिपेंडेंट ऑफ एक्स यानी कि उसमें एक्स नज़र ना आए, यानी कि एक्स की पावर क्या हो जाए, जीरो हो जाए। तो term independent of x will have x की power zero. Independent of x हमें निकालना है, इसका मतलब हमें क्या निकालना है कि एक्स की पावर जीरो हो, that is eighteen minus two r upon three क्या आ जाए, जीरो आ जाए। बताओ इसमें आर की वैल्यू क्या आ जाएगी, सॉल्व करोगे तो आर की वैल्यू क्या आ जाएगी, nine. Eighteen is equal to two r, this implies r is equal to nine. यानी कि जब आप आर की वैल्यू नाइन पुट करोगे तो टर्म आएगी वो इंडिपेंडेंट ऑफ एक्स आएगी। अब टर्म निकाल लो, टर्म क्या आ जाएगी, ये हमारी जनरल टर्म थी, इसमें ज़रा आप आर की जगह क्या पुट कर दो, नाइन पुट कर दो, तो ये अपने पास क्या आ जाने वाला है, ये आ जाएगी term eighteen C nine, x की पावर तो जीरो है, एन की one into one upon two raise पर नाइन। तो ये अपना रिक्वायर्ड आंसर आ गया। देखो कौन से ऑप्शन में, फर्स्ट ऑप्शन में वो सही आंसर है। तो आपको पहले मैंने इसका ओरल तरीका बताया जल्दी से, एकदम चुटकी में होने वाला, फिर इसका डिटेल मेथड बता दिया। आपको डिटेल मेथड पता होना चाहिए। अब आप कैसे भी इस क्वेश्चन को कर सकते हैं पेपर में। ये मैंने इतना तामझाम लिखा है तो आपको लग सकता है कि इसमें टाइम लग जाएगा, पर बाइनोमियल के क्वेश्चन में टाइम बिल्कुल नहीं लगता। पहली बार आपको लिख कर दिखाया, मेरा तो काम है आपको समझाना, पर जब आप खुद दो तीन बार लिख के देखोगे तो आपको इतनी डिटेल नहीं लिखनी पड़ेगी, थोड़ा बहुत लिख के आपका काम हो जाएगा। और बाइनोमियल को बिल्कुल टॉपिक को छोड़ के मत जाएं, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। मैंने आपको बोला पक्का इसके चार पांच क्वेश्चन हर साल आते हैं, तो पाँच नंबर कहीं नहीं गए, आसान क्वेश्चन आराम से बन जाने वाले। इसको करने का एक तीसरा मेथड भी है, पहला बताया ओरल, दूसरा मेथड है ये कंप्लीट प्रोसीजर, तीसरा मेथड क्या है, गो बाय ऑप्शन। आराम से आपका यही आंसर आएगा। आप एक बारी ये देखो, ये बोल रहे हैं नाइन, इसकी जगह आप सेवन लेके देखो, अगर आप एक्स पर वन बाई थ्री की पावर सेवन करोगे तो क्या आ जाएगा, एक्स की पावर सेवन बाई थ्री।
ठीक है, तो फिर कटेगा क्या? ये देखो, ये तो नेचुरल नंबर पावर ही नहीं यहाँ पर, ये दिक्कत मान रहे हो ना, तो ये ये तो वैसे ही आंसर नहीं हो सकता। सेम गोज फॉर फाइव, ये भी नहीं कटेगा। Same goes for three by three करोगे तो यहाँ पर तो कट जाएगा, पर दूसरी साइड जाके वो कितना thirteen by three, fifteen by three बचेगा, तो फिर दिक्कत मानेगा। तो हमारे पास तीनों केस में आंसर नहीं आएगा। आंसर सिर्फ तब आएगा जब हम आर की वैल्यू नाइन पुट करें इस एक्सप्रेशन में। ठीक है, तो ये तीसरा मेथड है इसको करने का। बाय ऑप्शंस भी जा सकते हैं। बाय ऑप्शन वाला तरीका हमेशा लागू होता है हर क्वेश्चन में, क्योंकि जिसमें आपको लगे कि सॉल्व करने का तरीका बहुत लंबा है, गो बाय ऑप्शंस। तो सेकंड मेथड पूरा अप्रोच का, फर्स्ट मेथड था ओरल मेथड, ओरली कर सकते हो। दूसरा मेथड है पूरा डिटेल मेथड, लास्ट हमेशा होता है बाय ऑप्शंस। ये हमेशा टाइम सेव करने का बेस्ट तरीका होता है। ठीक है, तो आई होप आपको इस लेक्चर में अच्छे से इस क्वेश्चन का solution समझ में आ गया हो, आपको डिटेल जानकारी मिल गई हो बाइनोमियल के बारे में। तो यहाँ पर फिर इस लेक्चर को वाइंड अप करते हैं। अगर आपको कोई डाउट हो तो आप कमेंट करके बता सकते हैं। कल दोबारा मिलेंगे, एक और क्वेश्चन इस पेपर का डिस्कस करेंगे। हर रोज़ के क्वेश्चन सॉल्व करते जाते हैं ताकि पूरा पेपर हम डिस्कस कर लें और आपको इस बार जब आप पेपर देने जाओ तो बहुत कॉन्फिडेंस फील हो। Thank you for being a part of this lecture. Good night.